वेलकम जी आपका एक अफिर से स्वागत है हमारे चनलन अंगे अश्टरो में और आज आपको हम बताएंगे कि आप कैसे अपने इंडेक्स फिंगर से याने की तरजनी उंगली से पता कर सकते हैं कि आपकी या लोगों की आस्था किसके परती ज्यादा है आपकी पैसे कमाने क के परती आपका जुकाओ ज्यादा है या प्रेम के परती आपका जुकाओ ज्यादा है रिस्तों को बचाने के परती आपका जुकाओ ज्यादा है इसके अलावा आपकी बौधिक छमता कैसी है और आपकी सोच कैसी है इसके द्वारा हम पता करेंगे जैसे कि आप देख रहे आप तैय कर सकते हैं कि विक्तिक प्राथिनिकता क्या है उसके लिए पैसा जादा महुत पुर्ण है या प्यार जादा महुत पुर्ण है या उसकी जो मांसिक स्थिति है वो किस तरफ उसे ले जा रही है ठीक है तो चलिए शुरू करते हैं बोथ जेंडर के लिए इस तरह खंड है जो कि आपको अगर यहां से आप अलग कर देंगे इसे इसके संधी रेखा से जहां से उंगली शुरू होती है तो यहां से लेकि यहां तक के खंड को आप जो फर्स्ट खंड है फर्स्ट बोर्ड है यह आपके आर्थिक सोच से समंदित है आर्थिक हितो से समंदित है जो second यहाँ अलग से जो है जो कि आपके second बीच की संधी रेखा आपने छोड़ देनी है संधी रेखा की ऊपर से यहाँ से लेकि और तीसरे खंड के मद्धे तक यह आपकी बीच वाली रेखा इससे पता चलता है कि विक्ति का प्यार के परती कैसा जुकाओ है इसके अलावा इससे पता चलता है कि विक्ति मुल लूप से कैसा है और किस तरफ हो जा रहा है ठीक है तो अब हम देखते हैं कि कैसे हम पता करी कि विक्ति का जुकाओ किस तरफ ज्यादा है तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि संधी रेखा से एक लगीर खीचेंगे यहाँ तक दूसरी संदी रेखा को छोड़ देना है और तीसरी सी स्विच्वुक्प लिए उस sबसे बढ़ी रेखा कोई हैं तो जैसा कि आप इस käytर में देख रहे हैं सबसे बढ़ी रेखा नीचे वालीgeschर्णी अलग मतलब सीधे तोर पर बता रही है कि उसके लिए पैसे ज्यादा मौतपुर्ण है, सेकंड इस्थिति में उसके लिए प्यार आता है, तो पैसा इसके लिए मौतपुर्ण हो गया, उसके बाद ही इनके लिए प्यार की इस्थिति आती है, अब मालो कि अगर यहां पर उल्टा हो, यहां पर यहां से यहां तक छोट करें तो mentally कि हां आंत्रिक रूप से उनके लिए क्या मौत पुर्ण है तो आंत्रिक रूप से इनके लिए प्यार ज्यादा मौत पुर्ण है पैसे दो मिनेट के लिए ना भी आए चलेगा लेकिन प्यार में कोई कमी नहीं होनी चाहिए रिष्टे में खटास नहीं आनी चाहिए तो इनके लिए ज़्याद महत्पुर्ण हो जाता है अब तीसरे से हमें क्या पता चलता है मालों कि अब किसी का एभी एक जैसा हो और यह सबसे बरा हो तो ऐसी स्थिति में क्या होगा दोस्तों ऐसे बहुत ही कम लोग हो लेकिन जो भी होते हैं उनका जीवन काफी कश्ट प्रद होता है ऐसे लोग बहुत ही अच्छे दिल के होते हैं बहुत ही सांत सवाव के होते हैं किसी का कुछ बुरा नहीं करते लेकिन नहीं नहीं इनका प्यार मिल पाता है और जिन्दिकी काफी तकलीफ मेनी की जाती है त जो सारी में इस्तितिया बताई उसमें मानलो कि आपकी आर्थिक स्तिति बड़ी है लेकिन आपको आर्थिक फायदा नहीं हो रहा है मतलब क्या जब भी यहाँ पे कोई आड़ी रेखाई से कारते तो समझो कि आपके जब भी इस खास खंड में अगर आड़ी रेखा चलने बाद आपको धनकी प्राप्ति होगी यहां पर बीच में अगर कोई आरी रेखा कारते हैं ब्रेक अप होना है आपके जिन्दिगी में प्रेम समंदों में खटास आनी है ऐसी मुश्किले आ जाती है ठीक है अब उपर वाले भाग से हम कैसे पता करेंगे कि हां क्या है मालो कि आपको मैं ऐसे बता दू यहां से यहां तक अच्छी इस्तिती में हो ए भी अच्छी इस्तिती में हो सब एक समान होर अउंगली एकदम सीधी इसका मध्यमा की तरफ मतलब इस तरफ जुकाओ ना हो तो ऐसी स्थितिय में क्या होगा ऐसे लोग बहुत लग्य होते हैं जिन्दिगी में प्यार की प्राप्ति होती है पैसों की प्राप्ति होती है और जिन्दिगी बहुती आराम से कट जाती है लेकिन अगर इसका तो काफी अच्छी होती है अब अगर इस तरफ हो तो क्या होगा इस तरफ होगी तो पैसे रहेंगे प्यार में पैसे रहेंगे जिवन में लेकिन उससे को यह लाफ इनको ज्यादा मिलना ही पाएगा क्योंकि यह पैसे उराएंगे बहुत लुटाएंगे बहुत ज्यादा गल क्या होगा ऐसे लोग प्यार के लिए कुछ भी कर सकते हैं कहीं भी जा सकते हैं किसी भी हद तक उजर सकते हैं इनके लिए उससे ज्यादा मुहत्पुर्म दुनिया में कुछ नहीं होगा तो यही था इनका टोटल इसके अलावा कुछ और बाते हैं इसमें जिसके तोरा पता क कर सकते हैं कि ऐसी रेखाओं से समन्धि जो जातक है उनके लिए क्या जाधा सही रहेगा मालों कि किसी की उंगली जो है सो इहां से लेकि इहां तक बहुत पदली और अगर आपकी यह ज्यादा सही रहेगा लेकिन अगर जिनका यह तुरा ज्यादा मोटा है वे लोग बेवसाय से ज्यादा सफलता प्राप्त करेंगे और खास कर अगर एच्छेतर लंबा हो तब तो समझों कि बस सुवारे ने आ रहे हैं पैसे ही पैसे हैं कोई प्रोलम नहीं है तो दोस्तो भी और बहुत सारे फिंगर्स के और भी चीजे हैं उनके बारे में भी आपको बताएंगे मिलते हैं फिर